Hello friends, welcome back to my channel Fab Indian Food. I hope you all well. Today I am sharing with you how to make restaurant style chicken 65। तो इसका कलर देखिए और टेक्सचर और टेस्ट में भी ये बिल्कुल वैसा ही बना है जैसे हम रेस्टोरेंट में ऑर्डर करके खाते हैं। तो आप बिल्कुल उसी टेस्ट में और उसी टेक्सचर में इस रेसिपी से आप घर पे भी chicken 65 तैयार कर सकते हैं और बहुत इजी है ये मेथड। बहुत तरीके से chicken 65 बनाया जाता है। इंग्रेडिएंट सेम होते हैं बट थोड़ा सा बनाने का तरीका अलग होता है। तो मैंने बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पे बताया है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे 2 पीस बोनलेस chicken लिया है। ये अगर ग्राम्स में देखें तो 300 ग्राम्स है। अब इनको हम पीसेस में काट लेंगे। एकदम बड़े पीस भी नहीं बनाएंगे और एकदम छोटे भी नहीं, उतने पीस में काट लेंगे इसको जितने जितने में ये अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो ये सब मैंने पीसेस में काट के रख लिया है। इसी में ऐड कर लूँगी 1 स्पून लहसुन का पेस्ट, 1 स्पून अदरक पेस्ट, थोड़ा सा सॉल्ट, 1 स्पून लेमन जूस, 1/4 स्पून काली मिर्च का पाउडर, 1 स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और साथ ही मैं ऐड कर लेंगे 2 स्पून कर्ड दही और 1 अंडा। और लास्ट में ऐड कर लेंगे 2 स्पून कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा रेड फूड कलर। ये लिक्विड फूड कलर है, आप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको बहुत अच्छे से मिक्स करके हमें इसे कम से कम 1 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रखना होगा ताकि ये बहुत अच्छे से इसमें जो भी मसाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं। कर्ड की वजह से ये बहुत जल्दी फ्राई भी हो जाते हैं। जल्दी फ्राई करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है क्योंकि दही में और लेमन में हमने इसको मैरिनेट करके रखा है। तो हम इसको मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे 1 घंटे के लिए। तो 1 घंटे के बाद ये तैयार है फ्राई होने के लिए। तो ये मैंने ऑयल ले लिया है और ये गर्म हो चुका है और मैं इन पीसेस को डीप फ्राई कर लूँगी। जितनी देर में ये मैरिनेट हुआ था उतनी देर में मैंने बाकी चीज़ें चॉप करके रख ली थी, जिंजर और गार्लिक, बाकी चीज़ों की तैयारी कर ली थी। तो इन सबको हम बहुत अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। अब ये फ्राई हो चुके हैं, मैं इन सबको निकाल लेती हूँ।
जिसमें मैंने मैरिनेट किया था chicken, उसी में मैंने 2 स्पून टमाटो केचप और 2 स्पून रेड चिली पेस्ट डाल के एक पेस्ट बना लिया है, जिसे हम बाद में ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, उसी में 1 स्पून के करीब ऑयल ले लिया है। जैसे ऑयल गर्म हुआ मैंने इसमें अदरक और लहसुन चॉप किया हुआ ऐड कर दिया है और साथ ही में ऐड कर लेंगे करी लीव्स और 2 सूखी लाल मिर्च। तो यहाँ पे हमें अपनी फ्लेम को हाई रखना है, इसको जलाना नहीं है। थोड़ा सा इसको सौटे करने के बाद जो हमने अभी पेस्ट बनाया था टमाटो केचप और रेड चिली पेस्ट का, तो उसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। और जो उस बाउल में थोड़ा बहुत जो रह गया था उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके थोड़ा सा वो भी हमने इसमें ऐड कर लिया है। और साथ ही में ऐड किया है थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब ये तैयार हो चुका है। इसी में मैंने अपने फ्राई किए हुए जो chicken पीसेस थे वो ऐड कर लिए हैं। यहाँ पे फ्लेम को हम हाई रखेंगे एकदम और बहुत अच्छे से इसको मिक्स करते हुए कम से कम 3 to 4 minute के लिए इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे, ताकि जो भी इसमें जो मसाला हमने तैयार किया था, जो पेस्ट तैयार किया था, वो अच्छे से इसमें कोट हो जाए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे प्लेट कर लिया है, कितना टेस्टी लग रहा है और कलर भी बिल्कुल वैसा ही है रेस्टोरेंट स्टाइल। तो आप भी इस लॉकडाउन में रेस्टोरेंट स्टाइल chicken 65 बना के घर पे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत इजी है, आपने देखा कितनी जल्दी ये बन के तैयार हो गया है। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने ग्रुप में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलती हूँ अगली बार नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.